Welcome everyone, स्वागत है आपका Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बच्चों, 11th standard का यूनिट्स एंड मेजरमेंट टॉपिक हम लोगों ने चालू कर दिया है। पहला लेक्चर हो चुका है, सेकंड लेक्चर भी हो चुका है। होपफुली आप लोगों ने इन दोनों लेक्चर के ऊपर स्टडी थोड़ा सा कर लिया है, उनके basic basic notes find out कर लिए और अभी हम लोग चालू करने जा रहे हैं यूनिट्स एंड मेजरमेंट का थर्ड लेक्चर। ओके बच्चों, चलिए अभी कल तक हम लोगों ने जहां एंड किया था वो चीज मैं आपको क्लियर कर दूं। हम लोगों ने देखे थे कन्वेंशंस जब हम लोग यूज करते हैं एसआई यूनिट्स को, छह सात कुछ कन्वेंशंस यूज किए थे हम लोगों ने, और उन कन्वेंशंस के बाद में अभी हम लोग बढ़ने जा रहे हैं बच्चों, जो बहुत ही क्रूशियल पार्ट है इस चैप्टर का। इसके बाद में भी और एक क्रूशियल पार्ट आएगा, तो वो दो चीजें अभी आपको ध्यान देनी है। सबसे पहले मेजरमेंट करनी है हमें, लेकिन मेजरमेंट हम लोगों को तीन बेसिक चीजों की है, एक लेंथ की है, एक मास की है और एक टाइम की है। जिसमें से मास और टाइम को इतना ज्यादा डेटा नहीं है, लेकिन एक प्रोसेस है जिसको लेंथ मेजर करते वक्त हम लोगों को चेक करना होता है। अगर आप लोग आपके आसपास में देखिएगा, हम लोगों को बहुत ऐसी सारी चीजें हैं जिनकी लेंथ मेजर करने के लिए कुछ भी, मतलब जैसे आप लोग ज्योमेट्री पढ़ते हो तो ज्योमेट्री में पढ़ते वक्त आप लोगों को कुछ सेंटीमीटर स्केल यूज करते हो आप, राइट? वो एक सेंटीमीटर स्केल है, उसमें मिलीमीटर तक भी होता है, एक मीटर स्केल कहते हैं एक्चुअली तो। लेकिन उसकी एक पर्टिकुलर रेंज है, करेक्ट है कि नहीं बच्चों? उससे अगर कम हो जाए, मतलब एक मिलीमीटर से भी अगर हम लोगों को कम डिस्टेंस मेजर करने का है, तो फिर हम लोग क्या करेंगे? तो ऐसे अलग-अलग से डिवाइसेस होंगे कि जो शायद अगर मैं कहूंगा एक पेपर है और पेपर की थिकनेस जो है, थिकनेस मेजर कीजिएगा। अब ये पेपर तो डेफिनेटली वन मिलीमीटर से काफी छोटा है, इसकी थिकनेस काउंट करनी है हमको। या तो फिर आप लोग जो लीड पेंसिल यूज करते हो उस पे ऊपर लिखा हुआ आता है 0.5 mm मिलीमीटर, मतलब वो आधा मिलीमीटर की है, उससे भी छोटा। अब आप उससे तो मेजर नहीं कर पाओगे क्योंकि उसकी लीस्ट काउंट बहुत बड़ी है और हमें उससे भी छोटा काउंट करना है, समझ रहे हो बच्चों? और इसलिए फिर हम लोग अभी सबसे पहले देखेंगे मेजरमेंट्स ऑफ the length. बच्चों, रूटीन लाइफ से रिलेटेड लेके चीजों को कई बार हम लोग देखते हैं, वो तो ठीक है आपका, लेकिन आप लोग सोचो कि साइंटिस्ट लोग कई बार ऐसे भी आप लोगों को मेजरमेंट्स बता देंगे कि जो हम लोगों को काउंट करना थोड़ा सा अलग लगेगा। जैसे अगर मैं आपको पूछूं कि चलो आपके गांव से लेके आपके स्कूल, आपके घर से लेके आपके स्कूल तक का डिस्टेंस कितना है, तो ये आप फिजिकली जाके भी मेजर कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये हो गई डायरेक्ट मेथड जिसको आप लोग फिजिकली क्या कर सकते हो बच्चों, अप्रोच कर सकते हो, यहां तक तो ठीक है। लेकिन और ये तो सारी चीजें डेफिनेटली आपको फिजिकली मेजर करने जैसी है, लेकिन अब मुझे बताइएगा वहाँ कहां पे, जहां पे हम लोग पहुंच नहीं सकते। हम लोगों को यह भी बता दिया है कि अर्थ से लेके सन का डिस्टेंस कितना है, अर्थ से लेके मून का डिस्टेंस कितना है। अब हम लोग क्या वहां पे रस्सी लेके जाके रहेंगे, रस्सी लेके जाना है और चांद पे पहुंचेंगे क्या, और फिर उसकी लेंथ मेजर करेंगे? ऐसा नहीं होता है। तो ऐसे वक्त हम लोगों को फिर भी हम लोग बता रहे हैं कि three lakh eighty four thousand कुछ किलोमीटर उसका डिस्टेंस है अर्थ से, ये कैसे बता पा रहे हैं हम लोग? इसके लिए कोई ना कोई डेफिनेटली एक अलग सी मेथड होगी। डायरेक्ट मेथड से तो हम लोग यूज नहीं कर सकते, ऐसी मेथड्स होती है कुछ इनडायरेक्ट मेथड। मैं उनको इनडायरेक्ट मेथड करने की कहने की जगह पे मैं ऐसा कह सकता हूं, they are some mathematical methods. वो क्या है? Mathematical methods. तो जहां पे अर्थ छोड़ दिया और दूर वाले डिस्टेंसेस हम लोग चेक करते बच्चों, तो ऐसे टाइम पीरियड में हम लोगों को लॉन्ग डिस्टेंसेस चेक करने के लिए हम लोग तो कई सारी चीजें बताते हैं, मतलब इवन गैलेक्सी, एक गैलेक्सी से लेके दूसरी गैलेक्सी तक का डिस्टेंस या वगैरह, ऐसी कई सारी चीजें हम लोग बता पा रहे हैं। जरूरी नहीं है कि ये शार्प मेजरमेंट हो, लेकिन ये है कि जिस मेथड को हम लोग यूज यूटिलाइज कर रहे हैं वो करेक्ट मेथड है और उसके हिसाब से एक एटलीस्ट अप्रोक्सीमेट आंसर हमें मिल जाएगा। तो चलिए उसमें से एक हम लोग सबसे पहले अभी देखने जा रहे हैं कि अगर हम लोगों को जैसे मून का डिस्टेंस चेक करना है, अर्थ के सरफेस से लेके मून का डिस्टेंस चेक करना है कि मून कितना दूरी पे हमारे, तो अभी उसको निकालने के लिए हम लोग एक मेथड यूज करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले अभी हम लोग देखने क्या जा रहे हैं बच्चों, लार्ज डिस्टेंसेस के लिए, लार्ज डिस्टेंसेस के लिए मेथड, ठीक है। तो वो जो मेथड है जो बहुत ही जरूरी है हमारे लिए वो है पैरेलैक्स मेथड। क्या है बच्चों? Parallax method. मैंने आपको कहा था कल कि जब हम लोग सॉलिड एंगल और प्लेन एंगल देख रहे थे उस टाइम पे मैंने कहा था कि आगे चल के आपको लेंथ मेजर करने के लिए काम में आएगा, तो उसको याद रखो। वो फॉर्मूला मैंने आपको कहा था, एक सर्कल हम लोगों ने सर्कल जैसा बनाया था, उसको दो रेडियस बनाई थी, नीचे एक आर्क था। चाहे तो जो भी फर्स्ट सेकंड लेक्चर में हम लोगों ने देखा था उसमें एक बार चेक कर लेना। अब ये पैरालैक्स मेथड क्या है, ये कई सारे बच्चों को समझ में नहीं आता, उसका डेफिनेशन क्या है, ये क्या है, वो क्या है। उससे अच्छा कि हम लोग उसको सीधा करके देख सकते हैं। अभी बैठे बैठे जगह पे इस वीडियो को देखते वक्त बस आप लोग इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करो। सबसे पहले होपफुली आपको आंख मारना आता होगा, लेफ्ट राइट उतना तो होता है, कुछ लोगों की दोनों मिट जाती है, ठीक है। तो ऐसे लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल है, अदरवाइज जिनकी एक आंख, क्योंकि कुछ लोगों को प्रैक्टिस भी होती है काफी सारी। सो, हम लोग बच्चों ध्यान दीजिएगा, हम लोग एक पेन है हमारे सामने, उस पेन को सामने रखिएगा, थोड़े से डिस्टेंस पे रखिएगा, एक डेढ़ फीट के, ओके रख दिया ना। जिन लोगों को पॉसिबल नहीं है कि खुद से एक आंख बंद करने का, तो उन लोगों ने सीधा उसके ऊपर हाथ भी रख दिया तो चलेगा, ठीक है। लेकिन एक टाइम पे एक आंख खुली रहनी चाहिए, दोनों आंख बंद करके आप डेफिनेटली कुछ देख नहीं पाओगे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बच्चों, देखो एक पेन है, हम लोगों ने अपने सामने रखा है, ठीक है। अब नॉर्मली अगर हम लोग पेन को देखते हैं तो पीछे वाला बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है, राइट। पेन को फोकस करो, और अगर हम लोग पीछे के बैकग्राउंड को देखते हैं तो पेन की दो पोजीशन दिख रही होगी आपको। देखो पीछे के बैकग्राउंड को देखो, किसी वॉल या जो भी चीज है उसके बियॉन्ड है। अब उसको देखो तो पेन आपको दो नजर आएंगे, दो पेन, पेन तो एक है लेकिन नजर दो आ रहे हैं, ऐसे कैसे हो गया? एक पेन की दो पोजीशन एक ही टाइम पे दो पोजीशंस कैसे हो सकती है? ये तो थोड़ा सा इंपॉसिबल लगता है, नहीं? चलो तो इसको, इस इंपॉसिबल चीज को थोड़ा सा हटाने के लिए हम लोग एक काम करते हैं, एक आंख, एक आंख से काम करते हैं। चलो दो आंखें इसलिए दो ऑब्जेक्ट दिख रहे होंगे, लेकिन हर बार हमेशा ऐसा नहीं होता है। अभी देखो, ध्यान दीजिएगा, पेन को सामने रखा है एक डेढ़ फीट की डिस्टेंस पे। अभी लेफ्ट आंख से आपको देखने का है तो राइट आंख, आंख को बंद कर दो। So when you close your right eye, अब आप पेन को देखो, एक ही पेन दिखेगा, ओके। अगर आप वॉल को भी देखोगे तो भी एक ही पेन दिखेगा। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, पूरा ध्यान यहां पे। जब मैं इसको देखूंगा तो इसको हाँ, और उसको सेंटर को पकड़ना है नाक के सामने, अदरवाइज आप लोग कहीं पे भी पकड़ के उसको चेक कर लोगे। अब जब मैं इसको देखता हूं तो जहां पे भी वॉल पे उसका एक पोजीशन है उसको चेक करो, तो वो मार्कआउट करके रखो, दिमाग में रखो उसको, ठीक है। अब हो गया, वो मार्कआउट कर लिया। अब लेफ्ट आई को क्लोज कर दो और राइट को ओपन कर दो, और फिर आपको समझ में आ जाएगा। अब मार्कआउट करो वॉल के ऊपर उसकी पोजीशन। आपने हाथ तो नहीं हिलाया, आपने हाथ नहीं हिलाया, फिर भी आपको उसकी पोजीशन चेंज होते हुए नजर आई। वो तो यहां पे नजर आ रहा था, अब वो यहां पे आ गया। ऐसे कैसे हो गया? यही तो है पैरेलैक्स मेथड। पैरेलैक्स मेथड क्यों ऐसा हुआ? पेन की पोजीशन क्यों चेंज हो गई? पहले ऐसे लग रहा था इधर है और फिर बाद में लग रहा है इधर है, इधर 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 इधर, ऐसे कैसे हो गया? अगर आप लोग फास्टली आंख को बंद और चालू कर दोगे ना, समझ में आ जाएगा कि ऐसे क्यों हो रहा है। थोड़ा सा फास्टली करने का है, ठीक है। उसके चक्कर में लेकिन पेन को भी देखने का, उसकी पोजीशन कैसे ऐसे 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 डांस करते नजर आएगी, आपको समझेगा। अब देखो ये क्यों हुआ, ध्यान दीजिएगा। जब मैंने अपनी right eye, left eye close कर दी और राइट I के साथ में देखा तो उसका इस पेन के साथ एक एंगल बन गया इधर वाली साइड में, और फिर मैंने पोजीशन चेंज कर दी आंखों की। अब मैं लेफ्ट से देख रहा हूं तो उसकी पोजीशन इस मार्कर के साथ अलग सी आ रही है, अलग एंगल क्रिएट हो रहा है। ये अलग अलग सा एंगल क्रिएट होना और ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज हो जाना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, पैरेलैक्स मेथड। सो पैरेलैक्स मेथड को हम लोग बेसिकली ये कह सकते हैं कि There is a change in position. किसकी पोजीशन में चेंज हुआ? ऑब्जेक्ट की, of object, of an object, the change in the position of object. Actual में नहीं हुआ, हमको लगा, हमें लगा। तो हम लोग देखो ये जो चेंज इन द पोजीशन हुआ ये हमको लगा है, इसलिए हम लोग इसको क्या कहेंगे? एपेरेंट चेंज। इसको क्या कहेंगे बच्चों? Apparent change. This is an apparent change in the position of object with respect to, किसके हिसाब से हुआ था ये? ये हुआ था actually change in the position of object. लेकिन अभी आप कहोगे कि भैया ऑब्जर्वर, आप तो अकेले ऑब्जर्वर हो और आप तो जगह पे ही थे, लेकिन देखो ऑब्जर्वर दो लोग थे। दो लोग मतलब मैं इंसान बोल के नहीं, मैं कह रहा हूं कि यहां पे दो आंखें बोल के उनको मैं देख रहा हूं, ये दो ऑब्जर्वर है। ऑब्जर्वर मैं नहीं हूं, मैं ऑब्जर्वर मेरी आंखें हैं, और वो दो है, एक नहीं दो है, जो कि अलग-अलग से एंगल से देख रहे हो उसको, करेक्ट है ना? तो ये अलग से एंगल से ऑब्जर्व कर रहा है, ये अलग से ऑब्जर्व से, तो किसकी पोजीशन चेंज हो गई? ऑब्जर्वर की पोजीशन चेंज हो गई। So with respect to change in position किसके? ऑफ एन ऑब्जर्वर। इसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? पैरेलैक्स मेथड। जिनको ऐसा लगता है कि ये लिख लेना चाहिए वो लोग लिख लेना, ठीक है। So what is a parallax method? देखो इसका कोई मार्क्स ये वो आपको कुछ कैरी नहीं करने वाला, ये बस आपके जानकारी के लिए, ठीक है, कोई आपको उधर क्वेश्चंस में नहीं पूछने वाला। हाँ डेफिनेटली आपके कॉलेजेस वगैरह में या स्कूल में जहां पे भी ये डेफिनेटली ये होता है वहां पे तो कुछ भी आ सकता है, उसमें कोई हम लोग बाउंड्रीज नहीं पुट करें। लेकिन हम लोग अभी इलेवेंथ को तो बोर्ड है नहीं, ट्वेल्थ में बोर्ड आएगा और ट्वेल्थ के बोर्ड में इलेवेंथ के चैप्टर्स नहीं आएंगे, तो डेफिनेटली ये आपके ट्वेल्थ के बोर्ड के कुछ काम करनी। लेकिन हर एक चैप्टर में कई सारी ऐसी चीजें हैं कि जो यूनिट्स एंड मेजरमेंट और स्केलर एंड वेक्टर से रिलेटेड रहने वाली, तो इसको जानना जरूरी है। अब ये हो गया, अब एक काम करते हैं, इसको थोड़ा ढंग से समझ लेते हैं। ये तो थ्योरी हो गया, ठीक है बच्चों, थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी हो गया, लेकिन अब हम लोग इसको मैथमेटिकली देखते हैं कि ये कैसे करेक्ट है। तो मैथमेटिकली इसको करेक्टनेस देखने के लिए हम लोगों को एक चीज करनी है। सबसे पहले देखो बच्चों, आपको एक डायग्राम बना के दे रहा हूं मैं, डायग्राम को ढंग से समझने की कोशिश करते हैं। पैरेलैक्स मेथड का यूसेज है अभी हमें समझो, मान के चलिएगा ये है वो पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कि जिसको हमें ऑब्जर्व करना है, जिसका हमें डिस्टेंस निकालना है हमारे यहां से, ठीक है। और यहां पे है आपके दो ऑब्जर्विंग पॉइंट्स, यहां पे एक ऑब्जर्विंग पॉइंट, यहां पे एक ऑब्जर्विंग पॉइंट है, ओके। इसको हम लोग कहते हैं ये एक पोजीशन है आपकी ए, ये पोजीशन है आपकी बी, ओके।
आपके फर्स्ट ऑब्जर्वेशन पॉइंट से लेके सेकंड ऑब्जर्वेशन पॉइंट तक का कुछ तो डिस्टेंस हो सकता है, हम लोग ले लेते हैं उसको छोटा बी, ओके। और ये है हमारा जिसका हम लोगों को डिस्टेंस निकालने का है, वो है समझो हमारा ऑब्जेक्ट। यहाँ पे ऑब्जर्वर है दो अलग-अलग। इमेजिन कीजिएगा कि आप अर्थ के ऊपर खड़े हो, यहाँ पे आपके किसी भी एक पॉइंट, ये, ये हो गया आपकी ए पोजीशन, ये हो गया आपकी बी पोजीशन, और इसके बीच का डिस्टेंस तो डेफिनेटली हम लोग निकाल सकते हैं, वो कितना है, छोटा बी, ओके। अब मून है, समझो हमारा टारगेट कौन है, मून, ओके। चाहे तो मैं इसको मून लिख देता हूं, मून का एम लिख देता हूं इसको, ये ठीक है, ये है M of the moon, okay बच्चों। आप ध्यान दीजिएगा, इसके डिस्टेंस को हम लोग ले लेते हैं डी। बुक में कुछ अलग भी हो सकता है, सिंबल मैटर नहीं करते, बस प्रोसेस को ध्यान दो बच्चों, ध्यान दो। या और यहाँ पे है मून, इतने कम डिस्टेंस पे नहीं होगा डेफिनेटली, तो ये हो गया आपका डिस्टेंस डी, डी और ये है बी, ओके। क्या ध्यान है ना बच्चों आपका? चलो यहाँ पे देखिएगा अभी, हाँ जी। सो बच्चों पूरा ध्यान दीजिएगा, <clears throat> क्या बता रहा हूं। अब हमें निकालना क्या है वो सबसे पहले देखो, मून का अर्थ से डिस्टेंस निकालने का, और वो है इतना। ये पोजीशन से लेके यहां पे और ये पोजीशन से लेके यहां पे एक पर्टिकुलर एंगल बना होगा जिसको हम लोग कहेंगे थीटा, ओके। एक पर्टिकुलर एंगल है जिसको हम लोग कह रहे हैं थीटा। ये बहुत ही छोटा एंगल होगा, क्योंकि ये इसलिए छोटा होगा क्योंकि ये वाला डिस्टेंस कंपेयर टू ये वाला डिस्टेंस बहुत कम है। हम लोग अर्थ के दो ऑब्जर्वेशन पॉइंट के कितना डिस्टेंस हो सकता है, सैकड़ों किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर, इससे ज्यादा तो नहीं होगा, 1000, 2000, 3000, 4000, ओके। ये हो गया अर्थ के ऊपर के पॉइंट जिसको 1000 में हम लोग चेक करेंगे। लेकिन मून का distance almost three lakh eighty four thousand kilometre है। सो ये बहुत लॉन्गर डिस्टेंस है। जितना ज्यादा डिस्टेंस, ये एंगल देखो, ऐसे मैं बता रहा हूं, ये डिस्टेंस देखो अभी कम है ना, तो देखो ये एंगल बड़ा है, लेकिन अगर यही डिस्टेंस को मैं अभी यहां पे पुट करके फिर ऑब्जर्व करूंगा, अब देखो एंगल घट गया बेटा। अब देखो बच्चों, जितना मैं दूर लेके जाऊंगा उतना एंगल उसका छोटा होते चल रहा है, तो इसका और इसका रेशियो हमेशा बहुत कम आएगा। So this divided by this will be too small number, okay. चलिए, हाँ जी, अब यहां पे हम लोगों को क्या देखना है देखो, अब एक चीज को इमेजिन करना है, ऐसे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हमें निकालने का है डी, हमें थीटा पता है, एंगल पता है, हम लोगों को बी पता है, हमें निकालना है डी। कैसे निकाल सकते हैं इसको? निकालने के लिए एक चीज को इमेजिन करो पहले। जो अर्थ है, ओके, जो अर्थ के ऊपर के आप दो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है, ऐसे मान के चलो कि यहां पे अर्थ थी हमारी यहाँ पे हम थे, यहाँ पे हम थे, ये है ए, ये है बी, ओके, और यहाँ पे है मून, करेक्ट है बच्चों, यहाँ पे है मून जिसको ऑब्जर्व करना है। अब एक ऐसा सर्कल इमेजिन करो कि जिसका सेंटर है मून और जिसके सरकमफरेंस पे आता होगा ए और बी। ऐसा सर्कल को इमेजिन करो, ऐसा टाइप का कुछ, ऐसा सर्कल इमेजिन करो। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मैथमेटिकल मेथड है, जो बताया गया उसको कर लो बस। सपोज तो सपोज है कि नहीं, समझने में कुछ जाता नहीं है। चलिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये है मून, वो आ गया अभी सेंटर पे, किसके? सर्कल के। कौन सा सर्कल? वो सर्कल जिसके सरकमफरेंस पे ये दो ऑब्जर्विंग पॉइंट आते हैं। अब ये हो गया कौन बच्चों, इसका रेडियस। रेडियस, इसका डिस्टेंस हम लोगों ने लिया था डी, डी, दोनों रेडियस सेम ही होंगे, किसी को भी एक को मेजर कर लो। ये दो ऑब्जर्विंग पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हम लोगों को पता था, और यहाँ पे एंगल थीटा, करेक्ट है कि नहीं? कल मैंने आपको कहा था एक मैथमेटिकल फॉर्मूला याद रखना। कौन सा फॉर्मूला था वो? मैंने कहा था अगर किसी सर्कल के सेंटर से दो रेडियस बना लो और ये अगर आर्क है तो हम लोगों का फॉर्मूला क्या कह रहा था बच्चों? Arc length, arc length is equal to, arc की लेंथ क्या होती है बच्चों? Radius times the angle. Radius कितना है? D into angle between the two radius, हो गया डी इंटू थीटा, करेक्ट है कि नहीं? और ये है आपका बी। तो क्या हम लोग सेम चीज को यहां नहीं इंप्लीमेंट कर सकते? डेफिनेटली कर सकते। देखो ये कौन है आपका? अर्थ के बीच के, ये दो पॉइंट के बीच का ऑब्जर्वर, ऑब्जर्विंग पॉइंट के बीच का डिस्टेंस बी। ये हो गया आपका एक आर्क। ये स्ट्रेट लाइन है, जितना बड़ा सर्कल बनते चलेगा वो मोर एंड मोर स्ट्रेट लगने लगेगा, ये याद रखो। भले उसमें कर्व है, भले उसमें डेफिनेटली कर्व है, लेकिन जैसे अभी हम लोग अर्थ का छोटा सा हिस्सा देखते हैं ना, तो जब छोटा सा हिस्सा देखते, अर्थ तो बहुत बड़ा सर्कल है, लेकिन जितना दूर तक हम लोग देख पाते हैं अर्थ तो फ्लैट नजर आती है, क्योंकि वो छोटा सा हिस्सा है। तो जितना हिस्सा छोटा कर लो उतना वो क्या हो जाएगा, मोर एंड मोर फ्लैट। अब ये इमेजिनरी सर्कल के उसके ये सेंटर है। अभी हमें निकालने का क्या है ये, लेकिन उसके निकालने के लिए हम लोग पहले फॉर्मूला यूटिलाइज करेंगे। और फॉर्मूला क्या है बच्चों हमारा? Arc length is radius times the angle between two radius, correct है ना? अब यहां पे आर्क की लेंथ कितनी बच्चों? बी, लिखो उसको B is equal to radius कितना है बच्चों इमेजिनरी सर्कल का? डी, तो ये हो गया डी बच्चों। और अंत में, एकदम अंत में देखो एंगल बिटवीन टू रेडियस कितना हो गया? थीटा। हमें कौन चाहिए रे बच्चों? हमें चाहिए डी। अगर जो हमें चाहिए उसको हम लोग मेंशन नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा? तो हमें डी चाहिए तो डी को यहीं पे रखते हैं और थीटा को उधर लेके जाते हैं। थीटा यहां पे मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड कर लेगा। तो फाइनली डी की ओ, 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 एक सेकेंड, हम्म, ओ, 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 ये हिल चुका है ये। हाँ जी, हाँ जी। सो हमें कौन चाहिए बच्चों? ये था आर्क की length b is equal to d into theta. हमें चाहिए था d, तो d को एक साइड में रखो, दूसरे को उधर भगाओ जिसको नहीं चाहिए एक साइड में। सो ये है b अपॉन थीटा, आपका आ जाएगा d। अब देखो यहां पे b कौन है? ऑब्जर्वेशन पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, जो हम लोगों को डेफिनेटली फाइनाइट है और हमें पता भी है, वेल नोन। थीटा हमको पता है क्योंकि हम लोगों ने एक एंगल क्रिएट करके उसको मेजर किया है, तो वो एंगल हम लोग एक पर्टिकुलर मेथड होती है जिसको हम लोग चेक करते हैं। अब ये हो गया, थीटा यहाँ पे रेडियन में आएगा और फाइनली फिर आपको मिल जाएगा क्या चीज, distance between the moon and the earth, correct है कि नहीं? तो ये हमें फाइनली मिल ही जाएगा। समझ गए बच्चों? क्लियर है क्या? होपफुली आपको क्लियर है। एक बार ढंग से इसको समझने की बस कोशिश करो, इमेजिन करो, ओके। चलिए, तो ये हो गया एक बेसिक। अब देखो, इंसान बहुत शार्प है, बाकी किसी भी एनिमल से हम लोग बहुत ज्यादा होशियार है, ठीक है। आपको लगेगा ऐसे क्यों कह रहे हैं हम लोग, हाँ, वो फैक्ट है, जो फैक्ट है वो फैक्ट है। हम लोग बाकी एनिमल से बहुत ज्यादा होशियार है, कुछ चीजों में डेफिनेटली हम लोग गधे, लेकिन होशियार ज्यादा है। तो जब इंसान ज्यादा होशियार बन रहा है ना, तो वो कभी एक जगह पे रुकेगा क्या? नहीं। सिर्फ मून और अर्थ के बीच का डिस्टेंस निकाल लिया तो काम हो गया क्या? नहीं। इंसान उसके आगे की भी चीजें बता रहा है, जैसे कि हम लोग ये भी बता रहे हैं कि मून का डायमीटर कितना है, है कि नहीं, उसका रेडियस कितना है, सन का रेडियस कितना है, उसका डायमीटर कितना है, ये सारी चीजें हम लोग बता पा रहे हैं। अब उसको कैसे निकालते होंगे, उसके लिए भी इनडायरेक्ट मेथड ही है और यही मेथड यूज करनी, but in the inverse way. कैसे, वो हम लोग देखेंगे। अभी सबसे पहले इसको इनवर्स वे से कैसे यूज करना है वो देखेंगे, लेकिन इनवर्स वे देखने से पहले याद रखना कि जो राइट प्रोसेस थी पहली, ये करेक्टली पता होनी चाहिए। समझ गए बच्चों? तो ये पहले क्लियर है आपको, ये होप से मैं आगे बढ़ रहा हूं अभी कि हम लोग कैसे निकालेंगे। देखो ये किसके लिए निकाल रहे हैं, to find the distance between earth and planets etcetera, या कोई भी दूर वाले सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स को। ओके, चलिए आगे बढ़े, ध्यान दो बच्चों। चलिए, हाँ जी, now to find हमें अब क्या निकालने का है, उसका रेडियस निकालते हैं। चलो, अगर मून का रेडियस निकालने का है तो कैसे यूज करेंगे, ध्यान दीजिएगा। टू फाइंड द रेडियस या डायमीटर ऑफ प्लैनेट्स, प्लैनेट्स या कोई भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स। ओके, प्लैनेट लिखा मतलब हमेशा प्लैनेट ही होना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं, मैं जस्ट एग्जांपल बता रहा हूं आपको। अब एक काम करने का, उल्टा करने का, हम लोगों ने अर्थ के ऊपर दो ऑब्जर्वर थे, उनसे एक एंगल बना था, और जो ऑब्जेक्ट था जिसको हम लोग ऑब्जर्व कर रहे थे वो एक ही था, करेक्ट है ना। अब हम लोग उल्टा करेंगे, जिसकी भी डायमीटर निकालने की है, समझो यहां पे अभी है मून, करेक्ट है ना, तो ये मून है और यहां पे है हमारी अर्थ। फिजिक्स में इमेजिनेशन बहुत जरूरी है बच्चों, जिसका इमेजिनेशन कच्चा उसका फिजिक्स कच्चा, जिसका इमेजिनेशन पक्का उसका फिजिक्स भी पक्का। और ऑब्जर्वेशन आप लोगों का बहुत ही फाउंडेशनल होना चाहिए, जरूरी नहीं कि बहुत हाई आइडियाज आने चाहिए आपको, बेसिक चीजों को ऑब्जर्व करना है। चलिए, ये कौन है बच्चों? मून, और ये है हमारी अर्थ। हमें मून का क्या निकालने का है? रेडियस या तो फिर डायमीटर। ओके, तो पहले हम लोग डायमीटर निकाल लेते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, मून के एक साइड को और दूसरे एंड को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो हम लोग ऐसे मान के चलेंगे यहां पे है एक पॉइंट, ये है समझो अभी कुछ भी ले लेते हैं, ये है डी और ये है सी, थोड़ा सा अलग सा मार्कर यूज कर लेते हैं। तो ये आपका है हो गया एक इधर वाला एंड और यहां वाला एंड, इनके बीच के डिस्टेंस को हम लोगों को निकालने का है, करेक्ट है कि नहीं बच्चों? इन दोनों के बीच के डिस्टेंस को हम लोग ले लेते हैं छोटा डी। कंफ्यूजन ना हो इसलिए थोड़े से मैं अल्फाबेट्स यूज कर रहा हूं डिफरेंटली। ओके, अब अर्थ के किसी भी पॉइंट से चेक कर लो, इधर वाला एक डिस्टेंस और इधर वाला एक डिस्टेंस। जब हम लोग ये लाइन क्लियर है, ये लाइन क्लियर है, इसके बीच का जो एंगल है उसको हम लोग कुछ अलग सा ले लेंगे और उसको हम लोगों ने क्या लेना है, समझो अल्फा ले लेते हैं, ठीक है। सो ये है अल्फा एंगल। अब ध्यान दीजिएगा, अर्थ के ऊपर ऑब्जर्वेशन पॉइंट कितने हैं बच्चों? एक ही, और जिसको ऑब्जर्व कर रहे हो वो पॉइंट कितने हो गए ऑब्जेक्ट के? दो, और वो कौन है? मून का इधर वाला एंड, मून का इधर वाला एंड। इसका मतलब ये है कि दो अलग-अलग से एंड को अगर डिस्टेंस चेक करेंगे तो वो तो डायमीटर निकल जाएगी। तो ये है हमारा डिस्टेंस जिसको हम लोगों को निकालने का है। तो हमें यहां पे फाइंड आउट करने का डी को। अब वापस से वही चीज इमेजिन करो कि, कि ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट जो अर्थ के ऊपर का है वो है सेंटर एक बड़े से सर्कल का। कौन सा सर्कल? जिस सर्कल का ऊपर, उस मतलब उसके सरकमफ्रेंस के ऊपर हमारे दो पॉइंट्स आते हैं जिनको हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ये ऐसा इमेजिन करो, समझो यहाँ पे है, यहाँ पे है और ये है। तो ऐसे इमेजिन करो कि एक बड़ा सा सर्कल है जिसके सेंटर में कौन है? अर्थ का ऑब्जर्वेशन पॉइंट।
ऐसे बनेगा ना बच्चों, करेक्ट है कि नहीं? ऐसे इमेजिन करो, इमेजिनरी सर्कल है ये। अगर ऐसा है तो डेफिनेटली अब होगा क्या, देखो हमें निकालने का ये और ये है एक आर्क, सर्कल का आर्क, तो हमें निकालने का क्या है, छोटा डी, सी और डी के बीच का, सी और डी के बीच का। अब और ये है हमारा एंगल। अब आपको एक चीज कंफर्म पता है, अभी तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने क्या निकाला था, distance between the moon and the earth, capital D, जो कि ये है, करेक्ट है कि नहीं? अब काम तमाम हो चुका है बच्चों, हमें निकालने की आर्क की लेंथ और उसका फॉर्मूला अभी हम लोगों को पता है, तो हम लोग आर्क की लेंथ, चलो आर्क की लेंथ क्या है बच्चों, डी इज इक्वल टू क्या होता है वो, arc length is radius times, radius कौन है यहां पे अभी, D into, into what, angle between radius, angle between radius है अल्फा। आ गया बच्चों डायमीटर ऑफ द प्लैनेट हो गया। सीधे से जाएंगे, पहले distance between the planet and the earth आ जाएगा, उसी को इनवर्स ऑब्जर्वेशन के साथ में देखेंगे तो ये हो गया बच्चों आपका डायमीटर ऑफ द प्लैनेट। और यही है हमारी मेथड जिसको हम लोग कहते हैं बच्चों पैरेलैक्स मेथड। समझ गए? बस ये change in the position of object को ऑब्जर्व करना है, ठीक है। वो एपेरेंट पोजीशन चेंज है, एपेरेंट हमें लगता है इसलिए एपेरेंट है। डन। चलिए, सो ये हो चुका है हमारा काम तमाम, done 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 with the length. जब हम लोग उसको मेजर करेंगे इनडायरेक्ट मेथड के साथ, कहां पे, कहां पे, लार्जर स्केल पे। अब हम लोग जाएंगे थोड़े से छोटे से स्केल के ऊपर। हम लोगों को रेडियस ऑफ द एटम भी बताया जाता है, इतना छोटा एटम जो दिखता भी नहीं आंखों से, और उसके हम लोगों को रेडियस बताया जाता है ten to the power minus fifteen metre वगैरह ऐसे कुछ। सो हम लोग इतना छोटे से स्केल के ऊपर भी काउंट करते हैं, तो उसके लिए भी तो कोई मेथड होगी, चेक करते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़े। पहले हम लोगों ने देखा था लार्जर डिस्टेंसेस, अब हम लोग देखेंगे स्मॉलर स्केल डिस्टेंसेस। ओके, सबसे पहले याद रखो एक बेसिक स्केल यूज की जाती है जिसको हम लोग कहते हैं मीटर स्केल। ओके, 100 मीटर वगैरह तक की इसकी रेंज होती है। ओके, और नीचे जा जाके आप लोग क्या करते हो फिर, कहां से समझो एक मीटर से, एक मीटर से नीचे भी आप लोग सेंटीमीटर में भी काउंट करते हो, और सेंटीमीटर से लेके मिलीमीटर तक भी काउंट कर लेते हो। मिली का मतलब होता है ten to the power minus three. So हम लोग कह सकते हैं कि इसकी रेंज जो है वो ten to the power minus three से लेके ten to the power two metre तक की कह सकते हैं। ओके, छोटी सी स्केल, अभी मीटर स्केल का हिस्सा, फिर सेंटीमीटर स्केल वगैरह वो जो भी है हम लोगों को उसकी ज्यादा डिटेल्स में जरूरी नहीं है। अब समझो अगर हमारा डिस्टेंस ये उससे भी कम है 1 मिलीमीटर से, तो अब क्या करेंगे हम लोग, तो उसके लिए एक वर्नियर कैलिपर नाम का डिवाइस होता है।
वर्नियर कैलिपर, ये भी एक स्केल है। इसका थोड़ा सा मेथडोलॉजी ऐसे डायरेक्टली हम लोग काउंट नहीं कर सकते, इसको आपको मैथमेटिकली सॉल्व करके करना पड़ता है, थोड़ा सा काम होता है। कई सारे लोग जब आप लोग, अभी हम लोग तो मैं जिस कॉलेज में था उस कॉलेज में हम लोगों को डेफिनेटली ये करके दिखाया था फिजिक्स के पहले ही, एकदम स्टार्टिंग में जो प्रैक्टिकल्स थे ना, मुझे याद है वो ऐसे स्टील वाली एक स्केल थी और उसको ऐसे दो एंड्स थे। अगर आप लोग गूगल करोगे तो गूगल के ऊपर वर्नियर कैलिपर स्केल चेक करो, आपको मिल जाएगा। और जब आप लोग वर्नियर कैलिपर पे, अभी अगर मुझे छोटा सा छोटा सा डिस्टेंस काउंट करना है ना और एकदम शार्पनेस के साथ, तो उसको हम लोग जनरली मेजर कर सकते हैं। तो हम लोगों को <coughs> वो और उसके ही अगले वाला जिसको हम लोग कहते थे स्क्रू गेज मेथड, आप लोग दोनों भी चेक करो, screw gauge and vernier caliper, इन दोनों को। और इसको किए बिना अगर आप लोग इलेवन ट्वेल्थ दे रहे हो बिना प्रैक्टिकल किए, तो आप डेफिनेटली गधे हो और आप लोग बुरे के बुरे क्या बन जाओगे, क्या कहते हैं, इंजीनियर बन जाओगे या जो भी आपको बनना है वो बुरे से बुरे बनोगे, क्योंकि आपने वो प्रैक्टिकल ही नहीं किए। साइंस और प्रैक्टिकल नहीं, पागल हो गया है कि नहीं। वर्नियर कैलिपर, इसकी रेंज इससे भी दस गुना छोटी होती है, मतलब ten to the power minus four metre तक का इसका रेंज होता है। ओके, थोड़ा बहुत प्लस माइनस। और एक मैंने अभी जिसका नाम लिया था स्क्रू गेज, ये जो होता है ये ten to the power minus five तक का आता है। खास करके इसको किसी चीज की डायमीटर वगैरह चेक करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। चलिए, अब अगर समझो उससे भी छोटा होगा तो ten to the power minus five metre से भी और भी छोटा कुछ होगा तो, तो क्या करने का, तो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, अब ऐसे टाइम पे हम लोगों को ये छोड़ के कुछ और भी मेथड, मेथड्स को यूज करना पड़ता है और वो मेथड हम लोगों को पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि यूज क्या करते हैं हम लोग। नॉर्मली माइक्रोस्कोप्स को यूज करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप्स होते हैं <clears throat> या टनलिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स होते हैं। ये एक अलग टाइप की बनावट है, हमारे सिलेबस के बियॉन्ड है इसको मेजर करना, और इसलिए फिर नॉर्मली आपको इलेवन ट्वेल्थ में उन चीजों को कभी भी डिटेल्स में नहीं पढ़ाते। लेकिन बहुत ही कम, जैसे कि साइज ऑफ एटम चेक करने का आपको, और साइज ऑफ एटम मैंने आपको बताया था, जैसे कि साइज ऑफ एटम, इसको याद भी रखना बच्चों, ten to the power minus fifteen metre, femtometre कहते हैं इसको, देखेंगे बाद में। चलो, इसको चेक करने के लिए नॉर्मली हम लोग अलग सी मेथड यूज करते हैं, और वो जो अलग सी मेथड है वो है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप्स। ठीक है बच्चों, चलिए, सो लेंथ में लंबे से लंबे डिस्टेंस, मतलब इवन गैलेक्सी की साइज तक या प्लैनेट्स के दूर दूर के लाखों करोड़ों किलोमीटर जिनका डिस्टेंसेस होता है, ऐसे डिस्टेंसेस से लेके छोटा सा atom ten to the power minus fifteen तक की रेंज को कैसे मेजर कर सकते हैं, इसके दोनों मेथड चेक कर लिए, डायरेक्ट मेथड फिजिकली जाके और इनडायरेक्ट मेथड मैथमेटिकली कैलकुलेट करके। होपफुली आप लोगों को ये सबसे पहले समझ चुके हैं। अब ये हमारा काम हो गया किसके बारे में, लेंथ्स के बारे में। कुछ लेंथ के थोड़े से कन्वर्जन फैक्टर्स को देखते हैं, सारे के सारे नहीं, कुछ जो है हम लोग बाद में जब हम लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स की प्रिपरेशन करेंगे ना बच्चों, उन लेक्चर्स में हम लोग उनके ऊपर डिस्कशन करेंगे कि फिर वो, अ, बहुत ही लॉन्गर एक लिस्ट होगी हमारे पास, जिसको एक पर्टिकुलर वे में आपको रिदम में आपको उसको लर्न करना होगा, उसको बाद में देखेंगे। पहले ये, पहले ये, चलिए, हाँ जी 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 जी। अब एक फैक्टर है, चलो देखते हैं। डू you know, क्या आपको पता है? बताओगे तो पता चलेगा ना कि हमें क्या पता है कि नहीं पता है। चलो फिर मैं बताता हूं आपको कुछ चीजें, और मेरे हिसाब से, मतलब मेरा, अ, क्या कहता हूं मैं, आपको फोर्स कर रहा हूं, इंसिस्ट कर रहा हूं मैं आपको कि आप लोग इसको नोट डाउन ही कीजिएगा, क्योंकि ये फैक्टर्स है। तो ये जो फैक्ट्स है आपके, तो ये फैक्ट्स के साथ में आप लोगों को बहुत काम होता है, बहुत जरूरी कैलकुलेशंस के टाइम पे वगैरह ये बहुत काम में आते हैं, और इसलिए फिर आप लोगों को कुछ चीजों को डेफिनेटली याद रहना पड़ेगा। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, दो यूनिट्स में मेजर डिवाइड कर देंगे। एक है लार्ज वाले, लार्ज स्केल्स देखेंगे, और इधर देखेंगे हम लोग स्मॉलर स्केल्स। ओके, चलो बच्चों ध्यान है, कई सारे डिस्टेंसेस को अलग-अलग सी मेजरमेंट होती है। तो कई बार अभी देखो हम लोगों को जितना बड़ा पता है नॉर्मली हमारी रूटीन लाइफ में, यहां से अगर मैं आपको गांव का या किसी दूसरे, अ, स्टेट का, डिस्ट्रिक्ट का अगर डिस्टेंस पूछता हूं, नॉर्मली हम लोग बड़े से बड़ा क्या बताते हैं, किलोमीटर। किलोमीटर से कुछ बड़ा बताते हैं क्या? एक हजार किलोमीटर, दस हजार kilometre, this to the power this kilometre, है कि नहीं? अंडरस्टैंड। किलोमीटर के ऊपर जा ही नहीं रहे हम लोग, तो क्या उसके ऊपर का कन्वर्जन फैक्टर हमारे पास नहीं है क्या? है, डेफिनेटली। तो उसमें से कई बार जो एस्ट्रोनॉट्स वगैरह होते हैं वो यूज करते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं उसको। तो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कितना होता है सबसे पहले वो लिखो, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, इसको हम लोग एयू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये होता है 1.49 into ten to the power 11 metre, 1.49 into ten to the power 11 metre. कई बार आपके टीचर्स को भी आपके फैक्ट्स नहीं पता होते। भाई साहब टीचर पास हो चुके हैं, भाई साहब टीचर की एग्जाम हो चुकी है और उनको एग्जाम देनी नहीं है अब, तो वो भूल भी गए, डजेंट मैटर, वो रिवाइज कर लेंगे, पढ़ा देंगे। भाई साहब आपको एग्जाम देनी ना अभी। मैं भी भूल जाता हूं कई बार, फॉर्मूले भी भूल जाते हैं, सब भूल जाते हैं। हमको सब चीजों को रिवाइज करना पड़ता है बार बार। आपको लगता है टीचर बन गया मतलब अभी पढ़ाई खत्म हो गई, नहीं नहीं, रिवीजन करनी पड़ती है, पढ़ाई भी करनी पड़ती है, नया सा नॉलेज आ जाता है। जब हम लोग अभी चेक करेंगे ना मेजरमेंट ऑफ the mass, पहले क्या था, अब मेथड चेंज हो चुकी है, मई कुछ 2019 को। अलग अलग सी चीज़ों को थो, थोड़ा सा अपडेट होना भी पड़ता है हम लोगों को भी, लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, फैक्ट्स आपको याद करने पड़ेंगे, हमें नहीं करने पड़ेंगे, बस ये हमारा एक प्लस पॉइंट है। आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि आपको एग्जाम अभी देनी बाकी है। जब पास हो जाओगे, भूल जाओगे, नो मैटर। ओके, चलिए एक दूसरा है, ये हो गया एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। अब एक दूसरा है जिसको आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा और कई बार लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, लाइट ईयर कहते हैं इसको, लाइट ईयर। मुझे कई बार ऐसा होता था कि अगर कोई चीज, हम्म, याद से बोल दे, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, I have a memory problem, तो मुझे कोई नॉर्मली अगर कोई चीज बता देता है ना कि अरे वो आते वक्त मेरा मोबाइल लेके आ जाना, वो रूम पे रह गया है, तो वो लेके आते वक्त मैं भूल जाता हूँ बार बार, मतलब अभी जस्ट बताया और पाँच मिनट में भूल जाता हूँ। मैं कॉल पे बात करता हूँ, फिर मेरा दोस्त बोलता है अरे यार वो, आ, इसका मुझे मोबाइल नंबर भेज दे अभी जस्ट, मुझे बहुत अर्जेंट है, और पाँच मिनट के बाद में उसका फिर से कॉल आ जाता है, अरे तू नंबर भेज रहा था, फिर मुझे याद आ जाता है हाँ इसने तो वही बोला था कॉल पे। देखो मैं फिर भी भूल जाता हूँ। लेकिन जब कोई चीज एकदम ऑडली आ जाती है ना कि बाकी सब फ्लो में चल रहा है, but suddenly there is a something which is opposite to the float flow, तो ये देखो ये जो है ना, ये है ऐसी चीज की जो थोड़ा सा अपोजिट जैसी दिखती है, थोड़ा सा ऑड वन है, तो ऑड वन चीजें बहुत जल्दी से याद रहनी चाहिए। और ये है लाइट ईयर। हम लोग measurement of the length check कर रहे हैं और मेजरमेंट ऑफ द लेंथ में लाइट ईयर कहां से आ गया? ईयर सुनते ही हम लोगों को लग जाता है कि ईयर मतलब क्या होगा बच्चों, क्या होगा, ऐसा लगता है हमको टाइम, ईयर, ये टाइम में कैलकुलेट करते हैं ना, 365 डेज वन ईयर हो गया। ये देखो ये हमारा जो है ये एक रूटीन लाइफ का हिस्सा हो गया, लेकिन जब ये ऑड वे में आएगा याद रखना लाइट ईयर ये एक डिस्टेंस मेजर करने का यूनिट है। ओके, लाइट ईयर। तो अभी वन लाइट ईयर मतलब कितना बच्चों, तो उसको हम लोग चेक करते हैं और वो होता है nine point four six, nine point four six into ten to the power fifteen metre. कैसे क्या हम लोगों को लेन देन नहीं है वो बाद में देखेंगे हम लोग, लाइट ईयर क्या होता है। और अभी एक अगला है जिसको हम लोग कहते हैं थर्ड वाला लार्जर स्केल पे, ये होता है parsec, one parsec. So one parsec कितना होता है बच्चों? सो वन पार्सेक वाला डिस्टेंस होता है three point zero eight into ten to the power sixteen into ten to the power sixteen metre. हम लोगों ने इनको सबको ऐसा यूनिट में लिख लिया। सब कुछ याद रहना चाहिए जरूरी नहीं है, लेकिन एक ऑन एन एवरेज चीजों को ध्यान रखिएगा। ये बहुत ही लंबा डिस्टेंस है, ये उससे थोड़ा छोटा और ये उससे थोड़ा छोटा, लेकिन कंपेरेटिवली बहुत बड़े डिस्टेंसेस, समझ रहे हो? ये हो गया। ये लाइट ईयर क्या होता है? लाइट ईयर होता है कि लाइट, लाइट समझते हो ना आप लोग, लाइट जब ट्रेवल करता है तो उसकी अपनी एक स्पीड होती है, three lakh kilometre in one second, three lakh kilometre, so three into ten to the power eight metre, इतना लाइट का स्पीड होता है जनरली इन द एयर और वैक्यूम। तो वो लाइट ईयर। अभी एक साल में उसी स्पीड से वो कितना डिस्टेंस चेक, अ, ये होगा। देखो distance is equal to what is, what is the formula? Distance is equal to speed into time. तो लाइट की speed three into ten to the power eight into time one year. जब हम लोग निकालेंगे तो जितना डिस्टेंस कवर करता है उसको हम लोग क्या कहेंगे बच्चों? वन लाइट ईयर। ओके, इसको अभी मैं लिखवाऊंगा नहीं, बहुत टाइम चला जाएगा उसमें, सो इतना याद रखिएगा। It is a distance travelled by the light in a vacuum, speed of that in one year, एक साल में, समझ गए? तो ये होगा आपका लाइट ईयर। अब आप लोगों में से कुछ लोग पूछेंगे फिर ये भैया पार्सेक क्या होता है? हम्म, थोड़ा सा इसको अभी क्या बताऊं, ये एक एंगल्स के साथ में सबटेंडेड होता है, ये एक सबटेंडेड एंगल के जैसा है। थोड़ा सा समझाना इसके लिए थोड़ा सा अलग है ये, इसको समझना हमारे लिए मुश्किल काम है, हम्म, लेकिन ठीक है, एक बेसिक डायग्राम देख लो। हम्म, पार्सेक के लिए ये कैसा, अभी ये एक एंगल सबटेंडेड होता है। जब यहाँ पे वन सेकेंड का एंगल बनेगा, वन सेकेंड का एंगल, एंगल अभी कुछ लोग वो भी कहेंगे मिनट्स और सेकंड, तो फिर तो ये भी टाइम का है और वो एंगल में कहाँ पे आ गया, लास्ट टाइम ही बता दिया था ये, ठीक है। अभी देखो, सॉरी सॉरी, यहाँ पे बनना चाहिए, ओए ओए ओए, अच्छा ठीक है, जिसको नॉर्मली कट कर देते हैं जी। सो ये होता है वन सेकेंड का एंगल, ये रोटेशन है कोई। अब ये है वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, और फिर ये है आपका रेडियस, और फिर वन पार्सेक होता है इधर वन पीसी, ठीक है। तो ये होता है वन पीसी। तो जब ये रेडियस इस सर्कल का जब यहाँ पे एक एंगल बनाता है, और ये जो डिस्टेंस होता है रेडियस का वो होता है वन यू, और यहां से लेके ये जो डिस्टेंस होता है इसका अगर ये आर है जो एंगल बना रहा है यहां से लेके वो होगा अगर वन सेकेंड, तो हम लोग कहते हैं ये वाले डिस्टेंस को सेंटर टू सेंटर, इसको हम लोग कहते हैं वन पार्सेक। लेकिन अभी आपको डिटेलिंग्स में इसकी जरूरत नहीं है, so we should not waste time here. चलो फिर अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हुए हम लोगों को कुछ स्मॉलर स्केल वाले जो यूनिट्स हैं उनको चेक करने का है। चलो फिर इसको थोड़ा सा मैं आगे कर लेता हूँ, स्मॉलर स्केल वाले देख लेते हैं कि कुछ है तो उनको पहले लिख तो लेंगे। चलो स्मॉलर स्केल दो है इंपॉर्टेंट, उनको याद रखना। वन फर्मी कहते हैं इसको या फेमटोमीटर कहते हैं, ठीक है, वन फर्मी या फेमटोमीटर। तो अभी फर्मी क्या होता है? One fermi One F is equal to ten to the power minus fifteen metre, ten to the power minus fifteen metre. ये फेमटो, इसको हम लोग फेमटोमीटर भी कहते हैं, ठीक है, फेमटोमीटर, ठीक है, एफ एम से डिनोट करते हैं इसको, छोटा एफ छोटा एफ, ओके। अब देखो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, फैक्ट है, ठीक है, तो इसमें फैक्ट में कुछ अलग सा नहीं क्रिएट होता, ये हमेशा जितना है उतना ही रहेगा, कोई अलग सी चीजें बदलाव नहीं आने वाली, इसलिए याद रखने को कहा है। Ten to the power minus fifteen metre, minus fifteen. कुछ लोगों को लगेगा फिर ऐसे क्या क्या हो सकता है, देखो एकदम बेसिक बता देता हूं। सबसे पहले जो तीन बेसिक्स होते हैं, मिली, माइक्रो, नैनो, पिको, ठीक है, milli, micro, nano, pico. Milli ten to the power minus three, micro का मतलब होता है ten to the power minus six, nano का मतलब होता है ten to the power minus nine, और ये याद रखना पिको होता है ten to the power minus twelve. इसका अगला ही फिर कौन आ जाएगा, ten to the power minus fifteen, तीन, तीन, तीन का टेबल है ना, ओ, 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 हाँ जी। सो ये हो जाता है आपका फेमटो, और इसके आगे एक ten to the power minus eighteen होता है, वो होता है एटो, एटो। हाँ, ये है कौन, इसका काम क्या है? इसका काम है कन्वर्जन फैक्टर का। कन्वर्जन फैक्टर्स है, ऐसे ही कन्वर्जन फैक्टर हम लोग बड़े छोटे में देखेंगे, मैंने आपको कहा था, जैसे किलो मेगा वगैरह ये भी होता है, गीगा वगैरह। चलो ठीक है, तो अभी हमारे लिए ये काफी है। ये फर्मी हो गया, अभी एक और है, ठीक है, जिसको हम लोगों को देखने का। फर्मी के बाद में एक बहुत जरूरी और एक यूनिट आता है जिसको हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसका नाम है एंगस्ट्रॉम। क्या है यह है एंगस्ट्रॉम। सो वन एंगस्ट्रॉम, इसको एक हल्का सा ऊपर से ऐसा सर्कल बनाने का, जैसे डिग्रीज के लिए बनाते हैं ना आप लोग, is equal to ten to the power minus ten metre, याद रखना one angstrom is ten to the power minus ten metre. Okay बच्चों, hopefully it is done. Wavelengths वगैरह को कई बार आप लोगों को एंगस्ट्रॉम में देंगे, जैसे लाइट का जो विजिबल लाइट होती है ना, हमारी आंखों को दिखने वाली लाइट, वो कुछ लगभग चार हजार एंगस्ट्रॉम से लेके सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉम तक की होती है, समझ रहे हो आप लोग। सो फोर थाउजेंड जैसे कि वैसा into ten to the power minus ten metre, इतना। ये वेवलेंथ्स के बारे में जब हम लोग बात करेंगे तब देखेंगे, उसका काम जब आएगा तब देखेंगे, लेकिन ये पहले पता होना चाहिए। तो फिर बाद में क्या होता जाता है कि हम लोग लाइट सेक्शन पढ़ेंगे, उसके न्यूमेरिकल्स आएंगे और फिर आपको बताएंगे इतनी वेवलेंथ है, और फिर हम लोग वेवलेंथ को एंगस्ट्रॉम से लेके मीटर वगैरह में कन्वर्ट नहीं करेंगे। और फिर क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोगों को पता ही नहीं होता है कन्वर्जन फैक्टर, पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़े।
हटो, चलो, एटो हटो। हम्म। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, एक हो गया पूरे तरीके से, मेजरमेंट ऑफ द लेंथ हो चुका, हो चुका, हो चुका, हो चुका। इसमें बहुत अभी भी और चीजें बाकी होती है, लेकिन मैंने आपको क्या कहा, कुछ चीजें हमें पहले बेसिकली पढ़नी है और फिर बाद में हम लोग करेंगे उसका काम तमाम। लेकिन वो बाद में हम लोग एक अलग से सेक्शंस लेके करेंगे जब हम लोग और आगे की प्रिपरेशन के लिए लग जाएंगे। अभी तो पहले बोर्ड्स करो और थोड़ा थोड़ा सा सीईटी वगैरह करो, बेसिक बेसिक ऑब्जेक्टिव्स को प्रैक्टिस करो। और फिर हाँ, एक चीज बताऊंगा, जब भी हम लोग जिस सेक्शन को ले रहे हैं आपके पास अलग-अलग सी रेफरेंस बुक्स होंगी, और नहीं होगी तो ले लो। उन रेफरेंस बुक्स में कई सारे उसके ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, कुछ रिटर्न क्वेश्चंस भी होंगे, उनकी प्रैक्टिस किया करो तुरंत ही, क्योंकि, अ, थोड़ा सा थोड़ा सा खाते रहेंगे तो पेट में गड़बड़ी नहीं होगी। एक साथ खाने की कोशिश कर लो तो जब एग्जाम आ जाती सर पे और फिर अरे दस चैप्टर है कैसे हो जाएंगे भाई साहब, दस चैप्टर होने तक क्या आप सो गए थे क्या? डेफिनेटली सोए होंगे। तो हम लोगों को इसको ग्रेजुअली करना है, ओके। चलिए, तो अगला है हमारा measurement of the mass. Length हो गई, अब मास चेक करेंगे। So the next section is measurement of mass. Normally mass आपको पता होता है, मास क्या है? It is a amount of matter contain in a body. कोई भी बॉडी किसी ना किसी चीज से बनी हुई होती है, जिस भी चीज से बना हुआ होता है वो उसके बॉडी का मास हो गया, करेक्ट है कि नहीं? ये कार्बन वगैरह से बना होगा, ये उसका मास हो गया, कुछ आइटम्स वगैरह मिल मिल के हो गया होगा, इसको भी मास है, इसको भी मास है, इसको भी मास है, इस बॉडी में भी मास है। Definitely there is a mass. So it is the amount of matter contain in a body, ठीक है। तो किसी भी बॉडी में जो अमाउंट ऑफ मैटर है उसको हम लोग कहते हैं मास। अब देखो <clears throat> इसका बेसिक एसआई यूनिट क्या पता है? इसका एसआई यूनिट आपको सबको पता होना चाहिए क्योंकि आप लोग इसको काफी दिनों से पढ़ रहे हो, और वो है किलोग्राम, केजी। देखो बच्चों, थोड़ा सा ज्ञानी बनो, और ज्ञान ये कहता है नाइन्थ स्टैंडर्ड से पढ़ चुके हम लोग ग्रेविटेशन, और ग्रेविटेशन चैप्टर में ही हम लोगों ने तब क्या पढ़ा था पता है? ग्रेविटेशन चैप्टर में मास एंड वेट सेक्शन था एक, जिसमें मास अलग है और वेट अलग है। वेट हम लोग नॉर्मली किलोग्राम में बताते हैं, कई सारे लोगों का माइंड अभी भी वहीं पे भूसे में पड़ा हुआ होता है पढ़ने के बाद में भी। ऐसा नहीं होना चाहिए, राइट? कि हम लोगों को कुछ चीजों को तो इंटेंशनली याद रखना चाहिए। मैंने आपको कहा था वेट अलग है, न्यूटन में काउंट करता है। वेट एक फोर्स है जो बॉडी के ऊपर अर्थ लगा रही है, वो अलग है और ये अलग है। तो ये है आपका मास। तो किलोग्राम में आप लोग जो बता रहे हो ना वो एक्चुअली आपका मास है। क्या है? मास है। किसमें? किलोग्राम में। किलोग्राम में, भूलना मत, ठीक है। चलिए अब हमें ये भी तो चेक करना है कि इसको मेजर कैसे करते होंगे। अभी वर्नियर कैलिपर से कुछ चीजों को चेक किया, स्क्रू गेज से किया, माइक्रोस्कोप से किया, या ऐसे अलग-अलग से पैरेलैक्स मेथड से किया, मैथमेटिकल मेथड से, ये सारी लेंथ के बारे में चेक कर लिया। अब जरूरी है मास को कैसे मेजर करते हैं। 1889 से लेके शुरुआत में 1889 से लेके हम लोग क्या करते थे, पहले एक मेथड थी जिसको यूज करते थे और उस मेथड में एक शाइनी पीस था, प्लैटिनम इरिडियम एलॉय था, तो उसके एक इंटरनेशनल ब्यूरो जो है वेट्स एंड मेजरमेंट का, वहाँ पे उसको रख के मेजर किया जाता था और एक स्टैंडर्ड। लेकिन उनको बाद में समझ में आया यार या ये जो जिसको हम लोगों ने रखा हुआ है ना, वो थोड़ा सा डस्ट वगैरह पकड़ रहा है, स्टैंडर्ड के लिए जो रखा गया था, तो वो डस्ट कैच कर रहा है और फिर डस्ट कैच करने की वजह से उसके मास में भी बदलाव आया। तो वो एक क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड को, अम, मिस कर रहा था, तो हम लोगों में उसको एरर नजर आ रहे थे। तो उसको थोड़ा सा बदलाव करने के बाद में फिर एक नई सी डेफिनेशन बताई गई थी ट्वेंटियथ ऑफ the May 2019 को, कि किलोग्राम को कैसे डिफाइन करना है। लेकिन ये जो मेथड थी, इस मेथड को इलेक्ट्रिक करंट के बेसिस पे मेजर किया गया। किसके? इलेक्ट्रिक करंट के। अब इलेक्ट्रिक करंट का और मास का क्या लेन देन है, इसको समझने के लिए सबसे पहले देखो आप लोग, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है वो पता है क्या आपको? Tenth standard electric current chapter याद है क्या? अ, magnetic effect of the electric current याद है? जब हम लोगों ने पढ़ा था एक चीज है, जहाँ करंट वहाँ मैग्नेटिक फील्ड, करेक्ट है? करंट पास करो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। और खास करके जैसे कुछ, अ, मेटेलिक पीसेस को कचरे में से अगर उठाने का है तो कई बार ऐसे वो क्रेन जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसमें से करंट पास किया जाता है, और फिर करंट पास होते ही वो जो नीचे प्लेट रहती है उसके आसपास में एक, उसमें करंट जैसे पास हो जाता है तो क्या हो जाता है, उसके आसपास में एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। जितना ज्यादा करंट पास करोगे डेफिनेटली उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग हो जाता है, और फिर वो नीचे से मेटेलिक पीसेस को उठा लेता है। वो उठा रहा है क्योंकि फोर्स है, तो हम लोग इलेक्ट्रिक करंट कितना है उसके हिसाब से फोर्स जनरेट कर सकते हैं, करेक्ट है कि नहीं? उसी तरीके से स्टैंडर्ड को डिसाइड करने के लिए फिर उन्होंने हेल्प की कि magnitude of the electric current fix कर देते, इसके साथ में एक रिलेशन रख दिया कि इतना मतलब ये, ओके। आ, कुछ एग्जाम्पल जैसे आप लोग किसी चीज को याद रखने के लिए कर लेते हो ना, ये मतलब ये, तो हम लोग याद करने के लिए नहीं है, इन्होंने एक मेथड यूज की है एक्सपेरिमेंट्स के लिए। तो देखो अगर हम लोगों को चेक करने का है कि वन किलोग्राम वन केजी का मतलब क्या होता है, so it is the amount of current, amount of electric current है वो, ठीक है। उसका मैग्नीट्यूड चेक करेंगे, एक नंबर है पर्टिकुलर, वो फिक्स हो चुका है। किस चीज के लिए? तो उन्होंने चेक किया कि एक <clears throat> it is, it has to be pass through an electromagnet. अब इलेक्ट्रोमैग्नेट के थ्रू इतना करंट पास होगा, amount of current that has to be passed, that has to be passed किसमें से? Through electromagnet.
इलेक्ट्रोमैग्नेट में से हम लोग कुछ करंट पास करेंगे, कितना पास करेंगे उसकी वैल्यू एक फिक्स कर देंगे। किस चीज के लिए? So that it can pull up या pull down one side of extremely sensitive balance to balance the other side. तराजू देखा है ना आप लोगों ने, तराजू सब्जी वाले इसमें जाते हैं आप लोग, तो आजकल तो डिजिटल आ रहे हैं, लेकिन अभी भी गांव की ओर इधर उधर थोड़ा सा लोकल लेवल पे क्या कर लेते हो, तराजू यूज कर देते हैं, है कि नहीं? वो अंधा वाला न्याय, उसको दो साइड होती है, तो वो तराजू की एक साइड में समझो अगर हम लोगों ने कुछ सब्जी रख दी, उधर दूसरे वाली साइड में कुछ नहीं, तो वो नीचे आ जाता है। अब उसको बैलेंस करने के लिए हम लोग उधर बराबर उतना इक्विवेलेंट वेट रख देते हैं, है कि नहीं? या तो फिर वो वेट रखा हुआ होता है तब तक नीचे रहता है, और फिर हम लोगों को वन के जी ऑफ the Apple अगर लेने का है तो हम लोग एप्पल डालते चलेंगे, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए, पांच हो गए, पांचवा गिरते ही ऐसा ऐसा होने लग जाता है ना। पहले थोड़ा सा वन डाला, हल्का सा डिफरेंस, फिर ज्यादा, फिर ज्यादा, करते करते एक लेवल आ जाएगी जहां पे वो बैलेंस हो जाएंगे, करेक्ट है ना? वैसे यहाँ पे भी, लेकिन इसको कोई ढकेलना नहीं, कुछ नहीं है, इसको एक पुश मिलता है, किसकी वजह से? इलेक्ट्रोमैग्नेट की वजह से वो एक पुल डाउन कर लेता है। तो वो जैसे पुल कर लेता है, अभी उसको देखो आपने कुछ करंट पास किया, थोड़ा खींचा होगा, थोड़ा खींचा होगा, ऐसे एक बैलेंसिंग आ जाता है। लेकिन इधर कौन रखा हुआ है? वन के जी ऑफ मास रखा हुआ है, जिसको एक पहले से ही स्टैंडर्ड है। अब एक बार वो फिक्स हो गया वैल्यू, तो हम लोग उसको क्या करते हैं, फाइनलाइज कर देते हैं। सो ये थ्रू the electromagnet किसके लिए? To pull down, to pull down. ये पूरा इसको लिखने की जरूरत नहीं, इसको बस समझने की जरूरत है, ठीक है। So that it can pull down one side of extremely sensitive balance. Extremely sensitive मतलब जैसे ये तराजू होते हैं ना, ये फॉल्टी होते हैं बहुत सारे, ये सेंसिटिव नहीं होते, इसमें एक्यूरेसी ज्यादा लेवल हो उसको कहेंगे सेंसिटिव, ठीक है। मतलब उसमें फ्रिक्शन ये वो सारी चीजें निग्लिजिबल लेवल पे जाएंगी तब जाके करेक्ट आंसर आएगा। सो एक्यूरेसी को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो pull down one side of extremely sensitive किसको? The balance other side which hold one standard of to hold 1 kg. जो 1 केजी को होल्ड कर रहा है ना ऐसे इसको, तो इधर एक साइड में 1 केजी समझो, अब ये ऊपर जा चुका है, तो मैंने यहां से करंट पास किया, करंट पास होते ही मैग्नेटिक फील्ड आ गई, इसको पुल कर लिया। ये बेसिक लेवल पे इमेजिनेशन बता रहा हूं, नहीं तो फिर आप लोग घर पे जाके तराजू से करके देखोगे, that is not what the real method is. मैं जस्ट आपको इमेजिन करने के लिए बता रहा हूँ। फिर इसको ये नीचे आ जाएगा क्योंकि फोर्स की वजह से एक अट्रैक्शन आ जाएगा, और जैसे अट्रैक्शन आ जाएगा ये नीचे पुल करेगा, ऊपर चल जाएगा, जहां पे बैलेंस हो गया 1 केजी। तो आपको फिर इधर आप मेजर करोगे कि इतने करंट पे आ गया तो नहीं, इतने एम्पियर पे आ गया, मतलब हो गया काम, ठीक है, हो गया, डन, ठीक है बच्चों, ये हो गया mass, all done, all done with the mass. अब एक छोटा सा काम है बस, इसमें कन्वर्जन फैक्टर है, छोटा सा मास के लिए चेक करते हैं हम लोग, उसको हम लोग कहते हैं 1 एटॉमिक मास यूनिट, 1 Atomic mass unit, इसको हम लोग कहते हैं one A M U, one A M U. So one atomic mass unit क्या होता है? अ, कार्बन ट्वेल्व लेते हैं, कार्बन ट्वेल्व। कार्बन ट्वेल्व क्यों लेते हैं? क्योंकि वो एक, अ, अबंडेंटली अवेलेबल चीज है। एक एटम लेना है हमको कोई, तो स्टैंडर्ड के लिए मैंने पहले कहा था आपको कि कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, वो इजीली अवेलेबल भी होना चाहिए। तो कार्बन ट्वेल्व एटम ये अबंडेंटली अवेलेबल है, पहली चीज। और दूसरी चीज, सिर्फ कोई चीज अवेलेबल इसलिए नहीं करते कि दुनिया में बहुत सारी चीजें जो हमारे आसपास में अबंडेंटली अवेलेबल होगी, लेकिन सबको नहीं लेंगे। किसको लेंगे? जो स्टेबल भी होना चाहिए, ठीक है, जो स्टेबलाइज्ड होना चाहिए। तो कार्बन ट्वेल्व ये अबंडेंट भी है और स्टेबलाइज भी है, तो दोनों चीजों की वजह से कार्बन ट्वेल्व को यूज कर लेते हैं। So one A M U actually क्या होता है पता है? One twelfth, sorry, one twelfth किसका? The mass of, <clears throat> the mass of unexcited atom of the carbon twelve, mass of unexcited, unexcited atom of carbon twelve. इसको मेजर करने के बाद में समझ में आ गया वन ए एम यू इतना कितना किलोग्राम होता है। उसको एक, अ, क्या कहते हैं हम लोग, एक, अ, कन्वर्जन फैक्टर में लाना पड़ेगा ना कुछ तो बैलेंस करने के लिए, तो वो होता है वन पॉइंट सिक्स सिक्स, बहुत बड़ा नंबर है, मैं लिखूंगा नहीं इतना, into ten to the power six, one point six six into ten to the power minus twenty seven K G, minus twenty seven K जी। ये कुछ याद नहीं रहा तो भी चलेगा, एक बार ये याद रखो। और एक चीज याद रखो कि कार्बन ट्वेल्व क्यों अबंडेंट, स्टेबलाइज, ओके, अबंडेंट और स्टेबलाइज कार्बन ट्वेल्व। I am sorry जी, <clears throat> ये हो गया। अब मेजरमेंट ऑफ द टाइम बचा है, इसको देखेंगे और फिर रुक जाएंगे, फिर अगला देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, मेजरमेंट ऑफ द टाइम, और ये भी बहुत ही बेसिक चीज है बच्चों, चलो ध्यान दीजिएगा। मेजरमेंट ऑफ टाइम एकदम लास्ट वाला काम है आज का, मेजरमेंट ऑफ टाइम। आपको कैसे पता कि वन सेकेंड है, ये है, वो है, हम लोग कैसे डिसाइड करेंगे, करेक्ट है ना? टाइम को तो हम लोग बहुत अलग-अलग चीजों से देखते हैं। आप लोगों ने सेकंड्स में टाइम पता है, मिनट्स में पता है, मिनट से आगे बढ़ेंगे आवर्स में पता है, आवर कुछ मिलके बन जाएगा वन डे, कुछ डेज मिलके बन जाएगा वन वीक, वीक मिलके बन जाएगा कुछ मंथ्स, मंथ्स बन के बन जाएगा ईयर, है कि नहीं? ईयर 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 मिलके डिकेड, डिकेड डिकेड मिलके सेंचुरी वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारी चीजें देखी ना। ये सारे के सारे क्या है, टाइम को कैलकुलेट करने की यूनिट्स है, कर लेंगे। लेकिन बेसिक से स्टार्ट करना है, हमें कहां पहुंचना है वो समझ लो। हमें वहां पहुंचना है जहां हमारा बहुत ज्यादा काम है, और वो कौन है? सेकंड, क्योंकि वो ऐसा यूनिट है और वो सबसे ज्यादा काम में आएगा हमें, सेकंड। तो हम लोगों को जाना है एक्चुअली सेकंड के पास में, और सेकंड क्या होता है वो पहले आप लोग समझने की कोशिश करो। चलो ठीक है, देखें। So one second is equal to what?
हम लोगों को अलग अलग सी चीजें अलग अलग सा क्या देती थी, रीडिंग्स। अब एक सीजियम 133 एटम है, ठीक है, सीजियम 133, 133 का सो वो जो एटम है, नॉर्मली किसी भी चीज में एक एनर्जी होती है और वो वाइब्रेशन स्टेट में होता है। तो इसके दो हाइपर फाइन जो पोजीशन है उनके बीच का जो वाइब्रेशन है वो नंबर ऑफ वाइब्रेशन जितना हो गया, इतने number of vibration is equal to 1 second, ऐसा उसको इक्वेट कर दिया, ठीक है। लेकिन नंबर ऑफ वाइब्रेशंस कभी ज्यादा या कम भी हो सकते हैं। एक एवरेज निकाला गया, क्या निकाला गया, एक एवरेज। तो 1 सेकेंड मतलब कितना वाइब्रेशन है, तो देख चेक करो, इट इज एन एक, अ, मोबाइल नंबर याद रखने जैसा कर लो इसको, nine one nine two six three one seven seven zero. ऐसे मान के चलो कि ये टाइम का मोबाइल नंबर है। किसका? टाइम का। सो टाइम का मोबाइल नंबर क्या है बच्चों? एक सेकंड लगाना है आपको कॉल, किसको? Nine one nine two six three one seven seven zero. मुझे भी याद नहीं रहता था, लेकिन अभी थोड़ा सा देख लिया मैंने नंबर, थोड़ा थोड़ा सा याद होने लग गया। So nine one nine two nine, uh, six three one seven seven zero, ये क्या हो चुका है हमारा एक सेकंड को कॉल करने का आपको। लेकिन ये नंबर ऑफ वाइब्रेशंस है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इतने वाइब्रेशंस बिटवीन कहां पे, हम्म, हाइपर फाइन या सुपर फाइन, अ, देखो, अ, एनर्जी का अलग-अलग सा लेवल है, ठीक है। तो ये वाइब्रेशन है, हम्म, रेडिएशन का वाइब्रेशन है ये, जिसको वेव्स होते हैं ना, वेव्स समझते हो ना आप लोग, तो उसका वाइब्रेशन है ये। ये एमिट होते हैं, ये वाइब्रेशन एमिट हो रहे हैं, इतने सारे वाइब्रेशंस ये एक तरीके से वेव के फॉर्म में एमिट हो रहे हैं। तो ये कब एमिट हो रहे हैं? जब ट्रांजिशन हो रहा है between the two hyperfine states of caesium 133। इसको याद रखो, सीजियम 133 को, ठीक है, ये याद रखो, ठीक है। चलिए <clears throat> बच्चों, मेजरमेंट ऑफ द टाइम इतना वैल्यूएशन नहीं कैरी करेगा, मेजरमेंट ऑफ द मास भी इतना वैल्यूएशन नहीं कैरी करेगा, बस वो 1 ए एम यू और 1 सेकेंड, इसको याद रखो। लेकिन जब आप मेजरमेंट ऑफ द लेंथ को चेक करोगे, पैरेलैक्स मेथड सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे, और वो कन्वर्जन फैक्टर्स फेमटो वगैरह जो है ना, ये इसको थोड़ा सा याद रखो, उसका काम ज्यादा आएगा। इनको कोई मार्क्स वाइज कोई पूछता नहीं है, पूछ भी लिया, हम लोगों को जो बेसिक चाहिए वो पता कर लो, बाकी की सब खत्म। चलो आज यहां पे रुक जाएंगे, फिर वापस कल मिलेंगे अभी डायमेंशंस और डायमेंशनल एनालिसिस के साथ। तो ये बहुत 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 जरूरी पार्ट है, ऐसा मान के चलो, डायमेंशंस को समझना। जहां जहां हम लोगों ने चीजों को मेजर कर लिया, ऑलमोस्ट उस हर जगह पे आपको डायमेंशंस आ जाते हैं। इसका काम क्या है क्या नहीं है वो देखेंगे हम लोग। तब तक के लिए बाय, और इस चैनल पे बने रहिएगा, बार-बार अपडेट देखते रहिएगा। चलो बच्चों, सी यू ऑल।